नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel vet success with PG में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नो डिजीज़। हमने बैक्टीरियोलॉजी की जो डिजीज़ थी उसके बारे में चर्चा कर ली थी। आज हमारी दस नंबर जो डिजीज़ है वो हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम तीन डिजीज़ के बारे में जानकारी लेंगे, यानी दस नंबर और ग्यारह नंबर और बारह नंबर, तीन डिजीज़ यहाँ पे इस वीडियो के अंदर लेने वाले हैं जानकारी इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट देखें और वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि जो भी इफेक्टिव जो क्वेश्चंस बनने वाले हैं एग्जाम की दृष्टि से वो आप लोगों को पता चल सके और चूके नहीं, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे फास्टली मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए और आपको पता भी चल जाए कि किस प्रकार का सिलेबस जो पशुधन सहायक है या फिर वेटनरी इंस्पेक्टर है, वेटनरी लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर है, उन भर्तियों में आ सके, ठीक है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो आज की हमारी जो डिजीज़ है दोस्तों वो है लेप्टोस्पोरोसिस। लेप्टोस्पोरोसिस है, ये बैक्टीरियोलॉजी डिजीज़ है और इनके कुछ अन्य नाम भी दिए गए हैं। अन्य नाम पे चलें उससे पहले मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये तीनों काम आप लोग को करना है और बेल आइकन्स है उस बेल आइकन्स को भी जरूर प्रेस करें ताकि जो भी नए नोटिफिकेशंस आए वो सबसे पहले आप लोग को तक पहुंच सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। अन्य नाम की बात कर लेते हैं। लेप्टोस्पोरोसिस है, उनके अन्य नाम भी है। ये जो डिजीज़ है ये डिजीज़ जूनोटिक्स डिजीज़ होती है। मैंने पहले वाले वीडियो के अंदर बताया कि जूनोटिक्स डिजीज़ होती क्या है। उसके बाद में मूड फीवर, मूड फीवर के नाम से भी जाना जाता है। राइस फील्ड वर्क डिजीज़ यानी यानी चावल या चावल के खेतों में चावल की जो दाने होते हैं या फिर कुछ होता है, चारा होता है, उनको खाने से जो डिजीज़ होती है वो उसको ही हम क्या कहेंगे, उस डिजीज उसकी वजह से जो डिजीज़ होती है उसको क्या कहेंगे, राइस फील्ड वर्कर डिजीज़ के नाम से भी जाना जाता है। इन्फेक्शंस जेंडियस जो डिजीज़ है उसके नाम से भी जाना जाता है और वॉल डिजीज़ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये अन्य नाम हो गए इनके। और उसके बाद में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है वही मैंने आप लोग को यहाँ पे बताया दोस्तों। इस इन नामों को आप लोग चेक कर लीजिएगा और याद भी रख लीजिएगा ताकि भविष्य में जो भी एग्जाम होता है, पशुधन सहायक का हो या लाइव स्टॉक असिस्टेंट का हो या फिर लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर का हो, कहीं पे किसी भी स्टेट के अंदर या सेंट्रल गवर्नमेंट का, उनके लिए ये महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं ईटियोलॉजी। ईटियोलॉजी प्रोमोना से फैलती है। ये एक जीवाणु रोगी है जो पेशाब और गर्भाशय के स्राव के दौरान संक्रमण फैलाती है। यानी किसके दौरान फैलाती है, पेशाब होता है या फिर पेशाब करते हैं जैसे ही मूत्र विसर्जन करते हैं या फिर गर्भाशय के द्वारा गर्भाशय के द्वारा ये संक्रमण फैलाने की कोशिश करता है ये वायरस, ठीक है। लेप्टोस्पोरोसिस यह बीमारी इंसानों में इंसानों में कहाँ से होती है, तो इंसानों में ये बीमारी संक्रमित तालाबों से होती है। संक्रमित तालाब होते हैं वहाँ से ये फैलती है। जैसे ही कोई मनुष्य किसी भी तालाब में जहाँ पे पशु भी नहाते हो या पशु भी जाते हो या फिर कह सकते हैं इंसान भी उसमें चला जाता है, तो उसकी वजह से ये बीमारी होने की पूरी पूरी संभावना हो जाती है, ठीक है। क्योंकि जैसे ही पशु के द्वारा इस जो लक्षण है या फिर वायरस है वो वहाँ पे पानी के अंदर रह जाते हैं, कुछ कुछ पानी के अंदर रह जाते हैं, तो जैसे ही कोई इंसान दूसरा उसके अंदर जाएगा तो उसके अंदर ये लक्षण या फिर बैक्टीरिया वो लग जाता है। लक्षण की बात करते हैं दोस्तों, तो लक्षण कौन कौन से हो सकते हैं, यहाँ पे मैं आप लोग को इंपॉर्टेंट जो लक्षण है वो भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए बुखार 103 से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाता है, ये कॉमन हो जाता है क्योंकि जो भी डिजीज होते हैं उसके अंदर डेफिनेटली जो बुखार है उसका टेम्परेचर या फिर जो मनुष्य का टेम्परेचर या पशु का टेम्परेचर है वो बढ़ने की पूरी पूरी संभावना होती है। तो टेम्परेचर तो कितना हो जाएगा, 103 से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा। नेक्स्ट जो लक्षण है, सेकंड लक्षण है, वो पेशाब में खून आता है, यानी ब्लीडिंग होती है, यूरिन के माध्यम से ब्लीडिंग होती है, ब्लीडिंग होती है, ठीक है, ब्लीडिंग होती है किसके माध्यम से, यूरिन के साथ ब्लीडिंग होती है। भूख नहीं लगता है, ये कॉमन लक्षण होता है, ये दोनों कॉमन हो गए, ठीक है। सांस लेने में दिक्कत होती है, ये भी कॉमन हो गया, नॉर्मली सांस लेने में भी प्रॉब्लम आती है। लेकिन इंपॉर्टेंट जो है वो एक है, पेशाब में खून आता है तो कि लेप्टोस्पिरोसिस के कारण आता है, आ सकता है, ठीक है। ये देखना है, कंपेरिजन करना है कि कौन कौन से लक्षण है या नहीं है किस दूसरी डिजीज, अगर ऑप्शन आपको क्वेश्चन में ऑप्शन दे रखे हैं चार, ए बी सी डी दे रखे हैं, ए बी सी डी चार लक्षण दे रखे हैं, इन चारों लक्षणों में देखना है, यानी चारों ऑप्शनों के अंदर देखना है आपको कौन सी डिजीज़ है, यानी कौन से लक्षण कौन सी डिजीज़ के अंदर है, ये आप लोग को पहचाना है। क्योंकि काफ़ी सारे जो डिजीज़ है उनके अंदर आप लोग देख सकते हो कि जो प्राकृतिक छिद्र हो उसके अंदर भी ब्लड ब्लड का आना, पेशाब के अंदर ब्लड का आना, ये भी प्राकृतिक छिद्र हो गया। लेकिन मोस्टली क्या होता है, लेप्टोस्पिरोसिस है उसके अंदर पेशाब के अंदर ही खून आता है। अन्य जो बीमारियां उनके अंदर, नाक के अंदर, कान के अंदर या गुदा मार्ग से या फिर वेजाइना से, यानी जितने भी छिद्र होते हैं वहाँ से ब्लीडिंग होती है, तो वो भी आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो हमारा लक्षण है वो देख देख सकते हो यहाँ पे पाँच नंबर जो लक्षण है वो देखिए, पशु को कोल्ड मेस्टाइटिस हो जाता है, दूध में खून आता है और दूध गुलाबी रंग का हो जाता है, ये इंपॉर्टेंट लक्षण है। नेक्स्ट है पशु को तेज़ बुखार हो जाती है। ये दो यहाँ पे लक्षण आप लोग देख सकते हो कि कौन कौन से लक्षण हो सकते हैं। एक तो जैसे वेजाइनल मार्ग से यानी खून खून आता है पेशाब के साथ, और एक ये लक्षण पशु को कोल्ड मैस्टाइटिस हो जाता है, दूध में खून आता है और दूध गुलाबी रंग का हो जाता है। कोल्ड का मतलब होता है अभी अभी हुआ है और नॉर्मली ऐसा लगता नहीं है कि मैस्टाइटिस हुआ है, लेकिन जो दूध है वो उसका कलर किस किस प्रकार का हो जाता है, गुलाबी कलर का हो जाए, वाइट से गुलाबी कलर का हो जाता है। ये तो आप लोग को देखना है कि लेप्टोस्पिरोसिस तो नहीं है, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो है हमारा जो लक्षण है वो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने पहले बताया कि पेशाब के अंदर खून आता है, पहला हमने बताया कि पेशाब के अंदर खून आता है, दूसरा हमने जो कोल्ड मैस्टाइटिस हो जाता है यानी गुलाबी रंग का दूध गुलाबी रंग का हो जाता है। तीसरा जो लक्षण है, इंपॉर्टेंट लक्षण है, वो आप लोग देख सकते हो, पशु को नेफ्रेटाइटिस यानी वृक्क में सूजन आ सकते हैं और तथा मूत्र तंत्र काम करना बंद कर देता है, जिससे पशु की मृत्यु हो जाती है। ये आप लोग को इंपॉर्टेंट रखना है। ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो लक्षण थे इसके, इसको ध्यान रखना है कि किसके लक्षण थे, लेप्टोस्पिरोसिस के लक्षण थे, ठीक है।
उसके बाद में बात कर लेते हैं ट्रीटमेंट की बात करते हैं दोस्तों। तो ट्रीटमेंट में इंजेक्शन देते हैं, फ्लूइड थेरेपी देते हैं, फिर इंजेक्शन देते हैं कि कौन कौन से इंजेक्शन इसके अंदर देने हैं, कौन से नहीं देने हैं, किस प्रकार से इसको आ, कौन से इंजेक्शन दे ताकि किस प्रकार से इसका हार्ट बीट है या अदर जो सिस्टम हो वो चल सके। तो यहाँ पे देखिए एंटीबायोटिक्स तो देने ही देने हैं आप लोग को, कोई भी ट्रीटमेंट करना होता है उसके अंदर एंटीबायोटिक्स देने होते हैं। इसके अंदर क्या होता है, लेप्टोस्पिरोसिस के अंदर क्या होता है, फ्लूइड थेरेपी देने, एनएस और डीएनएस देने थे। इसके ऊपर मैं एनएस क्या होता है, डीएनएस क्या होता है, इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूँ, सेपरेट वीडियो बना दूँगा, उसमें आप लोग को बता दूँ कि एनएस होता क्या है, डीएनएस क्या होता है। देखने में दोनों ही जो बोतल्स होती हैं वो क्या होती है, सेम होती है, लेकिन इसके डीएनएस का क्या यूज होता है और एनएस का क्या यूज होता है, सारी चीज़ें मैं इस उस वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद में बी कॉम्प्लेक्स आपको देना है। बी कॉम्प्लेक्स क्यों देना है कि ताकि उसका डाइजेशन सिस्टम हो वो सही हो सके, ठीक है। एंटीबायोटिक हो गया ताकि रोग नहीं फैले, बी कॉम्प्लेक्स देते हैं ताकि डाइजेशन सिस्टम सेट सही हो जाए। और जो इंजेक्शन डेक्सोना डेक्सोना कॉर्टिस्टेरॉइड जो इंजेक्शन होता है डेक्सोना, डेक्सोना क्या करता है, इसकी हार्ट बीट हार्ट बीट को बढ़ा देता है, बीट को बढ़ा देता है, ठीक है। तो आप लोग को डेक्सोना भी देना है ताकि उसकी हार्ट बीट चल, चल सके और जो ब्लड ब्लड सर्कुलेशन है वो तेज़ हो सके, ठीक है। तो ये आप लोग को देना है ताकि जो पशु है एकदम एक्चुअली में बीमार ज़्यादा हो चुका है और लेप्टोस्पिरोसिस हो जाता है तो उसमें हार्ट बीट की तकलीफ आती है, उसकी वजह से ही वो क्या होता है, मरने की कगार पे आ जाता है। तो डेक्सोना लगाने से अंतिम जो ये इंजेक्शन है वो डेक्सोना जो इंजेक्शन है उस इंजेक्शन को अंतिम जो रिलैक्स जो रिलैक्स कर सकता है या बचा सकता है वो इंजेक्शन कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद में बात कर लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट जो हमारी डिजीज़ है, नेक्स्ट डिजीज़ पे चलें उससे पहले मैं आप लोग को बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे यूजफुल जो मैटर आप लोग को मिल रहे हैं, आप लोग इस पीडीएफ को खरीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके खरीद सकते हो और मात्र 30 से पचास रुपये के अंदर इस पीडीएफ को खरीद सकते हो। मतलब ये हुआ कि आप लोग थर्टी नाइन से लेके और फिफ्टी नाइन यानी फिफ्टी एट रुपये तक आपका बजट लगने वाला है। प्रत्येक सब्जेक्ट की बुक आप लोग को वहाँ पे मिल जाएगी पीडीएफ में। और उसका अगर आप लिंक अगर प्रिंट निकलवाना चाहते हो, प्रिंट निकलवाना चाहते हो तो भी आप निकलवा सकते हो इजीली। आप लोग लैपटॉप या फ़ोन के अंदर या स्मार्टफोन है या फिर टेबलेट है या कंप्यूटर है, कहीं पे भी आप लोग उसको पढ़ सकते हो। जीमेल के ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे उसकी फाइल भी मिल जाएगी। तो सारी चीज़ आप लोग को मिल जाएगी तीस से चालीस रुपये के अंदर। तो आप उसको किसी भी सब्जेक्ट के आप खरीदना चाहते हो तो उस सब्जेक्ट की खरीद सकते हो। विद डायग्राम दिया गया है। इस जो जो मैं आप लोग को मेडिसिन पढ़ा रहा हूँ इसके अंदर इतने डायग्राम नहीं होते हैं, लेकिन आप लोग जेनेटिक्स देखोगे, गायनोकोलॉजी की देखोगे और किसी भी सब्जेक्ट की देखते हो तो उसके अंदर आप लोग को जैसे सर्जरी है, इंस्ट्रूमेंट के बारे में है तो कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट दिए गए, सारी जानकारी उस वीडियो के अंदर यानी PDF के अंदर मिल जाएगी आप लोगों को, with diagram, with solutions, with x जो एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स होते हैं उसके अंदर थ्योरी इंग्लिश और हिंदी के अंदर भी मिलेगी। आप लोग जाइए और लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे लिंक पे जैसे ही क्लिक करते हो लिंक के आगे आप लोग को मिल जाएगा कि कौन सी सब्जेक्ट लेनी है, यानी पहले सब्जेक्ट का, सब्जेक्ट का नाम मिल जाएगा आप लोग को, उसके बाद में यानी मान लीजिए पहले सब्जेक्ट का नाम मिल जाएगा, उसके बाद में आप लोग को एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे जैसे ही सब्जेक्ट के नाम के आगे जो लिंक मिलता है उस लिंक पे जैसे ही क्लिक करते हो तो पूरी प्रोसेस के अंदर आप आप लोगों का नाम वगैरह वगैरह वो जीमेल आईडी फ़ोन नंबर लगाने पड़ते हैं। उसके बाद में जैसे ही नेक्स्ट करते हो उसका पेमेंट का लिंक ओपन हो जाएगा और तीस से लेके पचास रुपये तक आप लोग का पेमेंट कटने वाला है। उसमें आप लोग को बता दिया जाएगा कि इतना पेमेंट कटेगा और उसके बाद में आप लोगों को उसका जैसे ही सबमिट करते हो आपकी लिंक, लिंक के माध्यम से आपकी PDF है वो आपके फ़ोन के जो जीमेल आईडी आपने लगाई है उस जीमेल आईडी पे आप आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट डिजीज़ के बारे में, यानी नाभि रोग। ये इंपॉर्टेंट रोग होता है दोस्तों छोटे बच्चों के अंदर, यानी जैसे ही बछड़े होते हैं, पैदा होते हैं दो से चार दिन के अंदर अंदर इसके अंदर ये रोग होने की पूरी पूरी संभावना हो जाती है। अगर नहीं होता है तो बाद में नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, तो ब्लू बिवल्स इल्स नाभि रोग होता है, वो होता क्या है रियल में, तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि छोटे बछड़ों के अंदर जैसे ही जन्म लेता है उसके दो तीन दिन या पाँच दिन के अंदर अंदर ये रोग हो जाता है। और उसमें क्या होता है, जैसे ही नाभि होती है उस नाभि के अंदर जो प्लेसेंटा काटते हैं वहाँ से क्या हो जाता है, थोड़ी सी गांठ जैसा हो जाता है और वहाँ बैक्टीरिया फैल जाता है, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया आ जाता है और उसकी वजह से वहाँ पे गांठ जैसी एक संरचना बन जाती है, उसे हम उसके अंदर रस्सी वगैरह वगैरह भर जाता है, तो उसको ही हम क्या कहते हैं, नाभि रोग के नाम से जाना जाता है। इस नाभि रोग है, इसके अन्य नाम भी है, जैसे पॉलीआर्थराइटिस हो जाता है, जॉइंट इल्स हो जाता है, या सुंडी फूलना भी कहते हैं देसी लैंग्वेज के अंदर। ये तीनों नाम इसके हो गए हैं। उसके बाद में बात कर लेते हैं एटियोलॉजी, कारण क्या क्या हो सकते हैं। <clears throat> यह है गाय की, यह गाय की बछड़ों की बीमारी है जिसमें नवजात बछड़े की सुंडी ज, की जड़ को संक्रमित औजारों से जड़ को संक्रमित औजारों से काटने पर संक्रमित हो जाता है और सुंडी में सूजन आ जाता है। यह संक्रमित निम्न जीवाणु से हो सकता है, यानी ये जो संक्रमित है किस प्रकार से होता है, जैसे प्लेसेंटा को काटते हैं, प्लेसेंटा को काटते हैं, प्लेसेंटा को काटने से उनके अंदर जो कोई भी इंस्ट्रूमेंट है, इस इंस्ट्रूमेंट से क्या होता है, बैक्टीरिया लग जाता है और बैक्टीरिया लगने के बाद में या धूल करने या किसी भी मिट्टी के वजह से भी ये हो सकता है। ठीक है, तो उनको अपने को साफ रखना है। ठीक है, उसके बाद में ये रोग हो जाता है तो कौन से पशु के अंदर कौन किस प्रकार से हो सकता है, ये कौन कौन से जीवाणु के कारण होता है, तो उनके बारे में हम जानते हैं। तो ये जो रोग है वो इकोलाई के कारण हो सकता है, स्ट्रेप्टोकोकस के कारण हो सकता है, स्ट्रेप्टोकोकसाइड के कारण हो सकता है, सेडोमोनास के कारण हो सकता है और साल्मोनियस के कारण हो सकता है, ये हो सकता है। उसके बाद में लक्षण की बात करते हैं, लक्षण की बात करते हैं तो देखिए दोस्तों, बछड़े की सुंडी फूल जाती है जिसमें सूजन आ जाता है, सुंडी के आसपास वाले जड़ों में सूजन आ जाती है और दर्द होता है, बछड़े को चलने फिरने में दिक्कत आती है, बछड़े को हल्का बुखार भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद में ट्रीटमेंट की बात करते हैं दोस्तों, तो ट्रीटमेंट देखिए, ट्रीटमेंट में क्या करते हैं हम, ओपन एब्सेस यानी जो सुंडी है या नाभि है उसका चीरा लगाते हैं और चीरा लगा के जो, जो भी इसके अंदर रस्सी है या मवाद है उसको मवाद को बाहर निकालते हैं, बाहर निकालते हैं, ठीक है। निकालने के बाद पस को बाहर निकाल देंगे, पीपी वाश करेंगे, पीपी यानी पोटेशियम परमैंगनेट से साफ करेंगे और बीटाडीन दे देंगे। उसके बाद में इंजेक्शन की बात करें, दो इंपॉर्टेंट एक मेलोनेक्स लगाते हैं, जो मेलोनेक्स जो दर्द, दर्द निवारक होता है उसको पाँच एम एल लगाते हैं इंट्रामस्कुलर। ओटीसी लगाते हैं चार से पाँच एम एल यानी ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन यानी एंटीबायोटिक होता है, ये पाँच I am लगाते हैं और पाँच चार से पाँच एम एल लगा सकते हैं, ठीक है। उसको दो बार देना है दिन के अंदर, तो तीन दिन तक ये कंटिन्यू ट्रीटमेंट चलना है, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं फुट रोट जो डिजीज़ है उसके बारे में हम जानकारी लेने वाले। ये जो हमारी बीमारी है उस बीमारी को फुट रोट के नाम से जाना जाता है। फुट रोट का मतलब हो गया, फुट का मतलब हो गया पैर और रोट का मतलब हो गया संक्रमित बीमारी, यानी जो खुर होते हैं हमारे पशुओं के, उन खुरों के बीच में यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जाता है, बैक्टीरिया फैल जाता है और बैक्टीरिया फैलने से मवाद, मवाद, मवाद और कीड़े, कीड़े उत्पन्न हो जाते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, फुट रोट के नाम से जाना जाता है। एफएमडी अलग होता है, एफएमडी डिजीज है वो अलग होती है। एफएमडी में क्या होता है, मुंह के अंदर और खुरों के अंदर दोनों जगह यहाँ पे छाले हो जाते हैं और कीड़े पड़ जाते हैं, ठीक है। लेकिन फुट रोट क्या होता है, ये बैक्टीरियल डिजीज है और एफएमडी क्या होता है, वायरल डिजीज है, ठीक है। ये आप लोग को ध्यान रखना है थोड़ा सा। उसके बाद में हम अन्य नाम की बात कर लेते हैं। फुट जो डिजीज है इसका अन्य नाम है इनफिटस या पोडोडर्मेटाइटिस या इंटरडिजिट डर्मेटाइटिस, यानी इंटरडिजिट के नाम से हो जाता है, मतलब डिजिट कहते हैं किसको, खुरों के बीच का जो स्थान होता है या इन स्थानों के बीच में हो जाता है तो इंटरडिजिट के नाम कहते हैं। इन फिटस, इन फिटिस का मतलब होता है इन फिटिस यानी पैरों के अंदर हो जाता है। तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हो, कॉमनली ध्यान रख सकते हो, ठीक है दोस्तों। ये हो गया इसके दोनों के नाम। और उसके बाद में बात कर लेते हैं इटियोलॉजी कारण क्या हो सकते हैं। तो इटियोलॉजी में एक ही कारण यहाँ पे आता है, तो आप लोग देख, देख सकते हो, स्पोरियोसिस नेक्रो, नेक्रोफेरियस के नाम से ये जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया है, इसकी वजह से ये रोग हो जाता है। उसके बाद में लक्षण की बात करते हैं। ये जल्दी जल्दी मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये वीडियो देखने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगे और आप लोग का जो चैप्टर है वो क्लियर हो सकते हैं। उसके बाद में आप लोग को याद करना होता है, याद करने के लिए आप लोगों को PDF खरीदनी पड़ेगी। उसके बाद में अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों, और PDF को भी खरीद सकते हो ताकि आप लोगों को पढ़ने में आसानी हो। किसी भी चीज़ का या किसी भी एक टॉपिक का आप प्रिंट निकलवाना चाहते हो तो उस पर सेलेक्ट करके आप लोग एक टॉपिक का भी प्रिंट निकलवा सकते हो। इसमें कोई बाध्यता नहीं है कि सभी के सभी जितने भी प्रिंट है उनको निकलवाना पड़ेगा। एक प्रिंट अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो उसका एक प्रिंट भी निकलवा सकते हो, कोई चीज़ यूजफुल है तो उसको निकलवा सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे लक्षण की बात करते हैं तो खुरों के बीच में क्या आ जाता है, खुर है, खुर के बीच में क्या आ जाता है, सूजन आ जाती है, जिससे पशु को रगड़ घाव का रूप ले लेती है तथा पशु लंगड़ा कर चलता है। ये इंपॉर्टेंट बात हो गई। उसके बाद में धीरे धीरे ये घाव फूलता है और सड़ने लग जाता है, और सड़ेगा तो क्या होगा, उसमें मवाद आ जाएगा और मवाद आने से उसमें कीड़े अगर वगैरह मक्खियाँ फैलने उसको फैलाने लग जाएगी, मक्खियाँ उसके ऊपर बैठने लग जाए तो बैक्टीरिया और भी बढ़ जाएगा। उसके बाद में बात कर लेते हैं, इस घाव में मक्खियाँ बैठने से कीड़े या मैगट हो जाते हैं, पशु अपने पाँव को बार बार पटकता रहता है। ठीक बात है, ये तो सही बात है, क्योंकि खुजली जैसे ही उसके अंदर खुजली होगी या कीड़े आएंगे तो वो बार बार पटकेगा और जो घाव है वो ज़्यादा ही बढ़ेगा। ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो ट्रीटमेंट क्या क्या करना है आप लोगों को, तो ट्रीटमेंट में घाव को पीपी से धोते हैं, यानी पोटेशियम परमैंगनेट से धोते हैं। उसके बाद में कॉपर सल्फेट से भी धोए, कॉपर सल्फेट से धोते हैं तो भी ये कीड़े मर जाते हैं वहाँ से। बीटाडिन से भी धोते हैं तो भी उसको क्या है, घाव को रिलीफ मिलता है, रिलीफ मिलता है, ठीक है। जैसे ही आप लोगों ने पहले पीपी से धोया, उसके बाद में कॉपर सल्फेट से धोया, या कॉपर सल्फेट उसको क्या करते हैं, नमक जैसा आता है तो उसको क्या करते हैं, उसके अंदर घाव के दोनों डिजिट है, यानी जहाँ पे घाव है वहाँ पे आप लोग को उसको बांध देना है पूरे दिन, ठीक है। उसको साफ, शाम को साफ करना है, या अगर सुबह लगाए तो शाम को साफ करना है, सुबह शाम को लगाए तो सुबह साफ करना है मॉर्निंग को, ठीक है। ये आप लोग को करना है। उसके बाद में बीटाडिन भी लगा सकते हैं, घाव को खुला, थोड़ा सा खुला रखना है, बैंडेज वगैरह नॉर्मली बैंडेज लगानी है ताकि घाव में हवा लग सके और बीटाडिन का यूज हो सके, ठीक है। टर्पिन ऑयल है जो तारपिन का तेल होता है उसको लगाते हैं। अगर कब लगाते हैं, अगर अगर यहाँ पे कीड़े अगर हैं तो तारपिन का तारपिन का तेल भी लगा सकते हैं। स्प्रे टॉपिक क्यूर स्प्रे आता है, उसको स्प्रे को भी यूज़ कर सकते हैं ताकि जो भी कीड़े हैं घाव को सही कर सकते हैं, यानी कीड़ों को मार के घाव को सही किया जा सकता है। इंजेक्शन लगाते हैं, एंटीबायोटिक्स ओनली, एंटीबायोटिक्स कोई भी एंटीबायोटिक हो वो उसको लगा सकते हैं। ब्रॉड स्पेक्ट्रम लगाते हैं तो ओटीसी लगाना चाहिए ताकि ग्राम नेगेटिव या ग्राम पॉजिटिव कोई भी डिजीज़ है, ग्राम पॉजिटिव या ग्राम नेगेटिव कोई भी डिजीज़ है उसके जो भी बैक्टीरिया उनको ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन ओटीपी आप ओटीसी आप लोग लगा सकते हो, ठीक है। एंटीबायोटिक आप लोग को लगाना है। अगर ज़्यादा दर्द हो रहा है पशु के तो डाइक्लोफेनिक लगा सकते हो, ठीक है, पेन किलर लगा सकते हो कोई भी, मेलोनेक्स है अगैरह वगैरह जो भी। नेक्स्ट जो डिजीज़ हमारी है एक्टिनोबैसिलोसिस, उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सब्सक्राइब जरूर करें, हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो शेयर जरूर करें, ठीक है। अपने दोस्तों को शेयर करना ना बोले, क्योंकि यहाँ पे पशुधन_सहायक से रिलेटेड जो भी न्यूज़ है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी और हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को तैयारी करवाई जाएगी। तो हमारे चैनल पर बने रहे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, धन्यवाद।